विपुल पटेल जी को जानना है क्लीन साइंसेज के बारे में कि रिजल्ट आया है आगे कटोरी बनेगा क्या अब देखें अब यह कटोरी ऐसी चीज हो गई न मतलब हमारे दर्शकों ने भी इस शब्द को पकड़ लिया है पेटेंट कपरावना पड़ेगा आपको रजी इ जो ब्रीच करेगा उसको देना ही पड़ेगा तो ऐसा है कि क्लीन साइंस का नंबर अभी भी डिमांड क्रियेट हुए क्या तो करीब करीब 228 अभी मुझे लग रहा है इन्वेंटरी प्रॉब्लम चली रही 42% 48% 44% नहीं राजी अभी मुझे लग रहे हैं जो पिछली बार एक अंदाजे से बताया था मुझे भी लग रहा है कि थोड़ा इन्वेंटरी का इश्यू है अभी भी यहाँ पे लेकिन एक दो क्वार्टर का और मामला है अगर यह इन्वेंटरी का मामला है तो एक दो क्वार्टर का और मामला है उसके बाद यह सब चीजें बॉटम आउ इसका चार्ट देखके मैं सोच रहा था कि कटोरी कहां पर बनाने की कोशिश कर रहे हैं मतलब एक तो यह बहुत बड़ी बाली कटोरी है वो तो मतलब अभी कल्पना से बाहर की चीज लग रही है और चोटे टाइम फ्रेम पर देखें तो यहां पर कोई कटोरी अभी मतलब को कोवीड वाला कटोरी बनना बड़ा मुश्किल काम है कि वह एक्सेप्शनल टाइम था उतना टाइम तो अब नहीं आने वाला और खासकर जैसे यह ट्रेड वार चलेगा ना चाइना प्लस वन चाइना प्लस टू यह सब तक चलता रहेगा ना मुझे डाउट है कि अब यह स उतना हमारे पास स्कोप स्टीम नहीं है यह वैलिएशन में हम उतना उपर नहीं बढ़ सकते कितना भी आप कटोरी इसका बनाने के कोशिश करेंगे ना तो अगर दो हजार भी बन जाए तो आप उसको बहुत बड़ी खुशी मानी है और वो भी होने के लिए आपको दो साल के उपर लग जाए जाए इतनी जल्दी तो नहीं हो जी बलकि एक कटोरी शायद ऐसी हो सकते थी लेकिन वो जाहरे चार्ट से कि वो फेल हो गई शायद ये वाली कटोरी बन भी सकते थी लेकिन फेल हो गई आप कितनी भी कटोरी इसमें बना ले राजी जी इतने इसमें छेद किये हैं इसने गिरंगे के कोई बी आपका दूद इसमें बचेगा नहीं तो बार-बार वो स्पिल लीख ही हो जाने वाले अभी इसमें समय है नंबर आना ज़रूरी है तो एक बार ही हो गया शुरू ना मुझे लगता है एक अब इमेडियेट तो नहीं शुरू हो पाएगा विकाज फिर से वो यूएस चैनल ट्रेड वार शुरू हो गया ना दिक्कत बढ़ेगी तो एक दो क्वाटर का वार समय लगेगा तो शायद थोड़ा बहुत हो सकता है मिले यह भी है अब बनाते तो हैं लेकिन सिक्स्टी टाइम्स पर थोड़ा मुश्किल है बढ़ पाने जे